हेलो गाइस, आप सभी का bala ki rasoi यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज की रेसिपी है भिंडी दो प्याजा बनाना। तो आइए बनाते हैं भिंडी दो प्याजा। भिंडी दो प्याजा बनाने के लिए ये हमने पाँच सौ ग्राम भिंडी ली है। इनको हमने अच्छे से धो के कपड़े से पोंछ के साफ कर लिया है और दो टुकड़ों में हमने भिंडी को कट कर लिया है। और ये हमने दो प्याज के इस प्रकार से लच्छे निकाल लिए हैं और दो प्याज को मैंने इस प्रकार से बारीक कट कर लिया है। एक अदरक के टुकड़े को मैंने चॉपर में चॉप कर लिया है। आठ से दस लहसुन की कलियों को भी चॉपर में चॉप कर लिया है। दो हरी मिर्च, ये मोटी हरी मिर्च है, ये बिल्कुल भी तीखी हरी मिर्च नहीं है, इसको मैंने लंबाई में कट कर लिया है। दो टमाटर के हमने बीज निकाल के एक टमाटर में से चार टुकड़े कर लिए हैं और ये एक टमाटर की हमने प्यूरी ली है। और थोड़ा सा हमने जीरा, आधा चम्मच हमने धनिया पाउडर और आधा चम्मच हमने लाल मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच हमने हल्दी पाउडर लिया है, नमक स्वाद अनुसार और आधा ही चम्मच हमने गरम मसाला लिया है। तो आइए बनाते हैं भिंडी और दो प्याजा की सब्जी। ये मैंने कढ़ाई को गैस पे गर्म होने के लिए रख दिया है और इसमें मैं ऑयल डालूंगी। मैंने ऑयल दो बड़े सर्विंग स्पून के आसपास लिया है। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। सबसे पहले मैं ये प्याज को थोड़ा सा फ्राई कर लूंगी। प्याज को हमें तेज ही फ्लेम पे भूनना है और ज्यादा नहीं भूनना है हमें प्याज को, बस थोड़ा सा ही भूनना है इन्हें। और ये हमारे प्याज हल्के से भुन चुके हैं। अब मैं इन्हें प्लेट में निकाल लूंगी। ये हमारे प्याज भुन चुके हैं। अब मैं इसी तेल में ये भिंडी डाल दूंगी। भिंडी को भी हमें ज्यादा नहीं पकाना है, इसे भी थोड़ा सा ही हम रोस्ट भूनेंगे भिंडी को।
ये भिंडी हमारी थोड़ी सी गल चुकी हैं। अब मैं इन्हें भी प्लेट में निकाल दूंगी। गैस के फ्लेम को मैं स्लो कर दूंगी और इन्हें भी प्लेट में एक साइड में ही रख दूंगी मैं भिंडी को निकाल के। ये हमारी भिंडी और प्याज फ्राई हो चुकी हैं। अब मैं इसी कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल और डालूंगी। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें जीरा डाल दूंगी और साथ ही मैं ये लहसुन डाल दूंगी चॉप किया हुआ। लहसुन और जीरा हमारा भुन चुका है। अब हम इसमें प्याज डाल देंगे। ये चॉपर में चॉप किए हुए प्याज डाल देंगे। और ये हमारे प्याज भुनने लगे हैं। इसे मैं थोड़ा सा और भून लेती हूँ प्याज को। प्याज हमारे भुन चुके हैं। अब मैं इसमें ये टमाटर प्यूरी डाल देती हूँ। साथ ही मैं ये अदरक डाल दूंगी इसमें। अब मैं इसमें हल्दी पाउडर डाल रही हूँ, लाल मिर्ची, धनिया पाउडर और स्वाद अनुसार हम इसमें नमक डाल रहे हैं और इसे मिक्स कर लेंगे मसाले को। और एक चम्मच के आसपास मैं इसमें पानी डाल रही हूँ। मसाला हमारा भून चुका है। अब मैं इसमें ये भिंडी और प्याज भी डाल दूंगी और इसे भून लेती हूँ। मैं मसाले को अच्छे से मिक्स कर लूंगी भिंडी के अंदर। ये हमारे मसाले में अच्छे से भिंडी और प्याज मिक्स हो चुकी हैं। अब इसी के साथ में ये हरी मिर्च और ये टमाटर डाल दूंगी।
और ये हमारी भिंडी बनकर तैयार हो चुकी है और इसने ऑयल भी छोड़ना शुरू कर दिया है भिंडी ने। अब मैं इसमें ये गरम मसाला डाल दूंगी और इसमें ये मसाला भी अच्छे से मिक्स कर लूंगी गरम मसाले को। और ये हमारी भिंडी दो प्याजा का कलर कितना बढ़िया आया है। और गैस को मैं बंद कर दूंगी और इसे मैं एक बाउल में सर्व करूंगी भिंडी दो प्याजा को। ये हमारी सब्जी बनकर तैयार हो चुकी है। इसे हमने एक बाउल में सर्व कर दिया है। भिंडी और दो प्याजा की सब्जी बनकर तैयार हो गई है। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।